कि ऐसा क्या कारण था कि तीन बिडर आते हैं, दो रिजर्व प्राइस से कम करते हैं, एक मात्र 11 करोड़ रुपए रिजर्व प्राइस से ज्यादा देता है और उसको हेलीकॉप्टर कंपनी पकड़ा दी जाती है। पॉइंट नंबर तीन, ये जो पवन हंस है इसकी इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी भारत सरकार के पास है, उनपचास प्रतिशत हिस्सेदारी ओएनजीसी के पास है और ओएनजीसी कह रहा है मैं खरीदना चाहता हूं। क्यों ओएनजीसी को नहीं देके एक छह महीने पुरानी कंपनी को दे दिया गया? क्योंकि ओएनजीसी के मूवमेंट पवन हंस के थ्रू होते हैं और ना केवल ओएनजीसी के, एचएएल के मूवमेंट भी पवन हंस के थ्रू हो रहे हैं। क्यों उन कंपनियों को यह कंपनी नहीं दी गई? और तो और पवन हंस कंपनी के जो एम्प्लॉइज है वो कह रहे हैं हमको दे दो, हम खरीद लेते हैं, हम चला लेंगे। उनकी यूनियन ने बिड भी करी, पर भारत सरकार ने कहा नहीं, तुम योग्य नहीं हो, छह महीने पुरानी कंपनी योग्य है, तुमको कुछ नहीं आता है। केमैन आइलैंड में जो लोग बैठे हैं वो योग्य है हमारे देश की सबसे पुरानी हेलीकॉप्टर कंपनी चलाने के लिए।